जब हम आइडेंटिटी के विषय में बात करते हैं तो किसी भी व्यक्ति की जो खुद की पहचान होती है उसकी आइडेंटिटी से ही पता चलती है। और किसी भी व्यक्ति की पहचान करने के लिए उसकी आइडेंटिटी का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वही उसको बताती है कि वो कौन है। और जब हम प्रभु यीशु मसीह के विषय में देखते हैं तो यीशु मसीह ने बहुत सारी चीज़ों को इस्तेमाल करके अपनी आइडेंटिटी को लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की। थियोलॉजी के अंदर एक शब्द का इस्तेमाल हम करते हैं और वो होता है मेटाफोर, जिसका अर्थ होता है अ वर्ड और फ्रेज टू डिस्क्राइब समवन। और अगर हिंदी में इस शब्द का अर्थ देखें तो होता है रूपक। अगर हम यूहन्ना रचित सुसमाचार में देखें तो यीशु मसीह ने इस मेटाफोर शब्द को का इस्तेमाल करके, कहने का मतलब यह है कि उसने अपने आप की आइडेंटिटी को बताने के लिए रूपक चीजों का इस्तेमाल किया। आज उन्हीं एक आइडेंटिटी में से मैं आप लोगों के साथ परमेश्वर के वचन में से बांटना चाहूँगा। और जो मेरा आज का जो मैंने टॉपिक रखा है अपनी प्रीचिंग का, वो मैंने रखा है Jesus came not to give bread but to be bread. Jesus came not to give bread but to be bread. Hindi में यीशु रोटी देने के लिए नहीं आया लेकिन रोटी बनकर आया। यीशु रोटी देने के लिए नहीं आया बल्कि रोटी बनकर आया। जब हम यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका छह अध्याय पढ़ते हैं तो हम वहां पर शुरुआत के पदों में देखते हैं कि यीशु मसीह वहां पर एक आश्चर्यक्रम करते हैं और पांच हजार लोगों को पांच रोटी और दो मछली के द्वारा खिला देते हैं। और वहां पर वो अपनी पहचान इस तरीके से उन लोगों को बताने की कोशिश करते हैं कि मैं तुम्हारी शारीरिक जरूरतों को पूरा करने वाला प्रभु हूं। जब हम उस अध्याय में आगे बढ़ते हैं तो हम वहां पर पाते हैं कि यीशु मसीह अपने चेलों के पास पानी के ऊपर चलकर आता है। और जब यूहन्ना जब पतरस भी वहां पर उससे पानी पर चलने का आग्रह करता है तो पतरस वहां पर पानी पर चलता है, लेकिन जब वो इधर उधर ताकने लगता है तो पानी में डूबने लगता है और यीशु मसीह उसे उस पानी में से बाहर निकाल देता है। वहां पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह प्रकृति पर भी अपना अधिकार रखता है और शारीरिक रूप से मनुष्य के जीवन को बचाने की सामर्थ्य भी रखता है। लेकिन जिस खंड को आज आपके सामने पढ़ा गया है, उस खंड में से मैं आज जब आप आपके सामने परमेश्वर के वचन में से बांटूंगा तो वो इस खंड के अंदर ना तो शारीरिक जरूरतों के बारे में बात करता है और ना ही शारीरिक जीवन के विषय में बात करता है, बल्कि वो इस खंड के अंदर आत्मिक जीवन और आत्मिक जरूरत के विषय में बात करता है। The true bread came from heaven to feed spiritual hunger. सच्ची रोटी जो स्वर्ग से आत्मिक भूख मिटाने के लिए इस संसार में आई। और इस इस खंड में से मैं तीन महत्वपूर्ण बिंदुओं के ऊपर अपने आप सभी के ध्यान को केंद्रित करना चाहूंगा, जिसमें से पहला पॉइंट मैंने इस पैसेज में से लिया है, वो है know him that he is the bread of life who gives us eternal life. उसे जानो कि वह जीवन की रोटी है जो हमें अनंत जीवन देती है। यदि हम यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका छह अध्याय और उसके 25 पद से लेकर 26 पद तक पढ़ें तो वहां पर हम इस बात को देखते हैं कि एक भीड़ यीशु मसीह के पीछे पीछे उसको ढूंढती हुई तिबिरिया की झील से लेकर कफरनहूम तक पहुंच गई है। और वहां पर पहुंचने के बाद हम परमेश्वर के वचन में पाते हैं कि वहां पर इस प्रकार से लिखा है कि झील के पार जब वे उससे मिले तो कहा, हे रब्बी, तू यहां कब आया? वो यीशु मसीह को ढूंढते हुए कफरनहूम तक पहुंच गए हैं और यीशु मसीह ने उन्हें उत्तर दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते हो कि तुमने आश्चर्यकर्म देखे हैं, परंतु इसलिए कि तुम रोटियां खाकर तृप्त हुए हो। जब मैं इस बात को यहां पर पढ़ रहा था तो मुझे आश्चर्य हुआ कि एक भीड़ यीशु मसीह को ढूंढ रही है और यीशु मसीह उन लोगों को इस प्रकार की प्रतिक्रिया दे रहे हैं और वो ये बता रहे हैं कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढ रहे हो कि तुमने आश्चर्यकर्म देखा, बल्कि इसलिए ढूंढ रहे हो क्योंकि तुम रोटी खाकर तृप्त हुए हो। प्रियो, यहां पर प्रभु यीशु मसीह हर एक उस व्यक्ति की पहचान कर लेते हैं जो उसको फॉलो करता है। वो हर एक विश्वासी के व्यक्तिगत जीवन को जानते हैं कि वो क्यों यीशु मसीह के पीछे चल रहा है। यीशु मसीह हम सबकी इंटेंशन को जानते हैं कि हमने क्यों प्रभु यीशु मसीह को फॉलो किया है। और यीशु मसीह इस भीड़ को भी बहुत अच्छे तरीके से जानते थे कि ये क्यों यीशु मसीह को फॉलो कर रहे थे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये वही क्राउड है, ये वही भीड़ है जिनको यीशु मसीह ने खाना खिलाया था, जिनको यीशु मसीह ने पांच रोटी और दो मछलियों के द्वारा भोजन दिया था। और हम इन लोगों के विषय में देखते हैं कि जब यीशु मसीह के पास ये आते हैं तो यीशु मसीह इनसे कहते हैं कि तुम रोटियां खाकर तृप्त हुए हो। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये भीड़ भले ही यीशु मसीह को फॉलो कर रही थी, लेकिन यीशु मसीह की पहचान को करने में ये फेल हो गए थे। ये यीशु मसीह को पहचानने में फेल हो गए थे। आज इस संसार के अंदर बहुत बड़ा क्राउड यीशु मसीह के पीछे चल रहा है और उसको फॉलो कर रहा है। यदि हम अलग-अलग प्रकार की सभाओं में देखें तो बहुत सारे लोग प्रभु यीशु मसीह को आज फॉलो कर रहे हैं। कितने लोग यीशु मसीह को पहचान गए हैं? क्या वो केवल अपनी शारीरिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रभु यीशु मसीह को फॉलो कर रहे हैं, या फिर वो पहचान गए हैं कि ये जीवन की रोटी है, ये वो जीवन की रोटी है जो हमें अनंत जीवन देती है। ये वही क्राउड था जिनको यीशु मसीह ने पांच रोटी और दो मछली के द्वारा भोजन खिलाया, लेकिन फिर भी ये यीशु मसीह से चमत्कार के लिए दरख्वास्त कर रहे हैं। और वो उससे फिर से यीशु मसीह से इस बात को पूछते हैं कि तू हमें कौन सा चमत्कार दिखाएगा। यदि हम छह अध्याय के तीस पद में पढ़ें तो वहां पर इस प्रकार से लिखा है, तब उन्होंने उससे कहा, फिर तू कौन सा चिन्ह दिखाता है कि हम उसे देखकर तेरा विश्वास करें? तू कौन सा काम दिखाता है? ये अभी भी यीशु मसीह से चमत्कार के लिए दरख्वास्त कर रहे हैं। लेकिन यीशु मसीह की प्रतिक्रिया इन लोगों के लिए बहुत अच्छी थी। अगर आप 27 पद में पढ़ेंगे तो वहां लिखा है, नाशवान भोजन के लिए परिश्रम ना करो, परंतु उस भोजन के लिए जो अनंत जीवन तक ठहराया है, जिसे मनुष्य का पुत्र तुम्हें देगा, क्योंकि पिता अर्थात परमेश्वर ने उसी पर छाप लगाई है। आज हम जब परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो कितनी प्रार्थनाएं ऐसी हैं जो हम अपनी शारीरिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करते हैं, और कितनी प्रार्थनाएं इतनी वो हैं जो हम अपने आत्मिक जीवन के लिए करते हैं। हम सब अपने विषय में बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। हम परमेश्वर से अच्छी जॉब मांगते हैं, अच्छा भोजन मांगते हैं। हम परमेश्वर से अपनी हर एक आवश्यकताओं की चीजों के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं। लेकिन हम में से कितने लोग परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं कि परमेश्वर मुझे, मेरे परिवार को और मेरे बच्चों को आत्मिक रूप से बढ़ा, ताकि हम आत्मिक रूप से तुझमें और भी ज्यादा मजबूत हो सकें।
यीशु मसीह जब यहां पर इन लोगों से बात कर रहे हैं तो वो आत्मिक चीजों के विषय में बात कर रहे हैं। यीशु मसीह ने इससे पहले इन लोगों को बहुत चार, बहुत सारे आश्चर्यकर्म दिखाए, लेकिन यहां पर यीशु मसीह इनसे अब उन आश्चर्यकर्मों के विषय में बात नहीं कर रहा, बल्कि उस आत्मिक जीवन के विषय में बात कर रहा है जिसकी हर एक मनुष्य को सबसे ज्यादा आवश्यक है। Know him that he is the bread of life who gives us eternal life. मनुष्य की सबसे बड़ी जो जरूरत है वो अनंत जीवन है, और यीशु इस खंड के अंदर केवल अनंत जीवन के विषय में बात करता है। जब मैं इस पूरे अध्याय के ऊपर अध्ययन कर रहा था तो मैंने एक चीज को पाया कि कहीं पर भी यीशु मसीह इनसे इस खंड के अंदर खास तौर से शारीरिक चीजों की बात नहीं कर रहा है और ना ही शारीरिक जरूरतों के विषय में बात कर रहा है, बल्कि वो आत्मिक जरूरतों की बात कर रहा है, क्योंकि ये यीशु मसीह को पहचानने में भूल कर गए थे। ये केवल यीशु मसीह को इसलिए ढूंढ रहे थे क्योंकि वो इनकी शारीरिक आवश्यकताओं को पूरा करता है। Jesus did not come to give bread but to be bread who gives us eternal life. और वो हमें वो अनंत जीवन देता है जो केवल उसी के द्वारा हमें मिल सकती है। आज हमें अपने आप को जांचने की आवश्यकता है कि क्या हम आत्मिक रूप से भी परमेश्वर में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं या आत्मिक चीजों पर भी मन लगाने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर केवल हमारा ध्यान उन संसारिक चीजों के ऊपर है जो नाशवान है। मैं ये नहीं कह रहा कि हमें अपनी आ, जीवन की हर एक वस्तु के लिए प्रार्थना नहीं करनी चाहिए। जरूर परमेश्वर हमारी हर एक आवश्यकताओं को जानता है, लेकिन अपने आत्मिक जीवन के विषय में भी हमें सोचने की आवश्यकता है कि हम स्पिरिचुअली कितना आगे बढ़ रहे हैं। अगर हम आज के समय के विषय में बात करें, खासतौर से जो बिलीवर्स हैं वो इतने ज़्यादा अपने आप में इतने ज़्यादा वो हो गए हैं कि अब वो चर्च में आना पसंद नहीं करते। अभी चर्चेस बंद है और जब चर्चेस खुले हुए थे तो फिर भी चर्चेस खाली थी, क्योंकि लोग अब अपना कंफर्ट केवल इस जूम मीटिंग पर ही देखना चाहते हैं और वो कहते हैं कि घर पर अपना लेट कर आराम से परमेश्वर की आराधना करना ही हमारे लिए ठीक है। क्योंकि हर एक व्यक्ति ने आज के समय में अधिकतर लोगों ने अपने आप को इतना ज़्यादा कंफर्ट बना दिया है कि अब परमेश्वर की आत्मिक चीज़ों के लिए वो इतना ज़्यादा एफर्ट नहीं कर रहे हैं। प्रियो, हमें अपने आत्मिक जीवन पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। इस पूरे खंड के अंदर यीशु मसीह आत्मिक जीवन के विषय में बात करता है और वो आत्मिक जीवन हमें किस प्रकार से मिलेगा, वो आत्मिक जीवन हम कैसे प्राप्त करेंगे, वो जीवन की रोटी हम कैसे प्राप्त करेंगे, इसी पैसेज के अंदर यीशु मसीह उनको इस आत्मिक जीवन के विषय में बताता है कि वो कैसे प्राप्त करेंगे और वो हम कैसे प्राप्त करेंगे, विश्वास के द्वारा।
दूसरा जो बिंदु मेरा है वो है trust him because he gives his life to give us life which is eternal. उस पर विश्वास करो क्योंकि उसने अपनी, अपना जीवन इसलिए दे दिया ताकि हम अनंत जीवन प्राप्त करें। हम अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए क्या करें? हमें अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए विश्वास करने की आवश्यकता है। यदि हम छह अध्याय के पैंतीस पद में पढ़ें तो यीशु मसीह ने उनसे कहा, जीवन की रोटी मैं हूं, जो मेरे पास आता है वो कभी भूखा ना होगा और जो मुझ पर विश्वास रखता है वो कभी प्यासा ना होगा। परंतु मैंने तुमसे कहा था कि तुम, तुमने मुझे देखा भी है तो भी तुम मुझ पर विश्वास नहीं करते हो। यीशु मसीह हर एक व्यक्ति की इंटेंशन को जानता है कि वो क्यों यीशु मसीह को फॉलो कर रहा है। इससे पहले यीशु मसीह ने उनको चमत्कार दिखाया। उसने पांच रोटी दो मछली के द्वारा उनको, अ, हजारों लोगों को, पांच हजार से भी ज्यादा लोगों को वहां पर खाना खिलाया। फिर यीशु मसीह ने अपने चेलों को दिखाया कि मैं पानी पर भी चल सकता हूं और मेरा अधिकार प्रकृति के ऊपर भी है। लेकिन यहां पर यीशु मसीह उनको आश्चर्यकर्म नहीं दिखा रहे हैं, बल्कि वो अपने आप को दिखा रहे हैं, अपनी आइडेंटिटी को वहां पर दिखा रहे हैं कि मैं जीवन की रोटी हूं, जो मुझ पर विश्वास करता है वो अनंत जीवन को प्राप्त करता है। और ये रोटी जो खाता है, जो मुझ में से खाता है, वो फिर मृत्यु को अपने जीवन में नहीं देखेगा। आज हमें यीशु मसीह की उस देह में से खाने की आवश्यकता है। आज हमें यीशु मसीह के साथ अपनी सहभागिता को करने की आवश्यकता है। यीशु मसीह ने कहा कि जो मुझ में से खाएगा और जो मुझ में से पिएगा वो फिर कभी नहीं मरेगा। वो हमारी शारीरिक आवश्यकताओं को जानता है। अगर हम छह अध्याय के शुरुआती पदों में देखें और पांच पद में भी हम पढ़ते हैं, यीशु मसीह ने आंख उठाकर उस भीड़ को देखा और कहा कि इनको खाने के लिए कुछ देने की आवश्यकता है। और उसने फिलिप्पुस से कहा कि इनके लिए खाने का इंतजाम करो। यीशु मसीह हमारी शारीरिक आवश्यकताओं को जानता है। जिस प्रकार से उसने पिछले दो वर्षों में हमारी सारी आवश्यकताओं को पूरा किया, हमारी शरीर की आवश्यकताओं को पूरा किया, वो इस वर्ष में भी, जबकि हम इस पैंडेमिक का सामना कर रहे हैं, वो इस वर्ष में भी हमारी सारी आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। लेकिन ये सोचने की बात है कि कहीं हमने यीशु को केवल हमारी जरूरतों को पूरा करने वाला ही प्रभु तो नहीं बना लिया, या फिर हमने उसे इसलिए ग्रहण किया है कि वो सचमुच हमारे जीवन का प्रभु है, हमारे जीवन का आधार है। आज बहुत सारे लोग जो हैं वो चमत्कारों पर विश्वास करते हैं और ये भीड़ भी यीशु मसीह के चमत्कार को देखना चाहती थी। मैं आपको बताना चाहता हूं कि चमत्कारों के द्वारा कोई भी व्यक्ति विश्वास नहीं कर सकता।
चमत्कारों के द्वारा कोई भी व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? यदि हम लूका रचित सुसमाचार उसका 16 अध्याय और उसके 27 पद में पढ़ें, जहां पर गरीब लाजर और धनी व्यक्ति का दृष्टांत दिया हुआ है, वहां पर हम एक चीज को पाते हैं कि जब धनी व्यक्ति उस आग में जल रहा था तो वो अब्राहम से एक दरख्वास्त करता है। वो कहता है कि हे पिता, मैं ये चाहता हूं कि तू मेरे भाइयों के पास भी इस समाचार को पहुंचा, कहीं ऐसा ना हो कि वो भी मेरे, मेरी तरह इस, यहां पर आकर इस नरक की आग में जलते रहें। अब्राहम ने उससे कहा कि उनके पास भविष्यद्वक्ताओं की पुस्तकें और परमेश्वर का वचन है। उस धनी व्यक्ति ने कहा कि यदि कोई मरे हुओं में से जाकर उसको प्रचार, उनको प्रचार करेगा तो वो विश्वास करेंगे। वहां पर अब्राहम ने उससे कहा कि जो परमेश्वर के वचन पर और भविष्यवक्ताओं की बातों पर विश्वास नहीं करते तो वो कैसे मरे हुए में से जी उठने वालों पर विश्वास कर सकते हैं। कहने का अर्थ प्रियो यहां पर यह है कि कोई भी व्यक्ति चमत्कारों के द्वारा विश्वास नहीं कर सकता। आज बहुत चमत्कार दिखाए जाते हैं। अगर हम सोशल मीडिया पर देखें तो वहां पर बहुत सारे चमत्कार दिखाए जाते हैं और उन चमत्कारों की वजह से मैं आपको बताना चाहता हूं कि पंजाब के जो लोकल चर्चेज हैं वो खाली हो गए हैं। क्यों खाली हो गए हैं? क्योंकि लोग चमत्कार को नमस्कार करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस दिन चमत्कार होने बंद हो गए उस दिन यह भीड़ वापस अपनी पिछली जिंदगी में लौट जाएगी। और यह बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि यह परमेश्वर का वचन बता रहा है। अगर आप यूहन्ना उसका 6 अध्याय और उसके 66 पद में पढ़ें तो वहां पर लिखा है कि इस पर उसके चेलों में से बहुत से उल्टे फिर गए और उसके बाद उसके साथ ना चले। यह बात कब की है? जब यीशु मसीह ने उन लोगों को बताया कि जीवन की रोटी मैं हूं, जो मुझ में से खाएगा वो फिर कभी ना मरेगा, जो मुझ में से खाएगा वो अनंत जीवन को प्राप्त करेगा। यह बात उनको गवारा नहीं हुई और परमेश्वर के वचन में लिखा है 66 पद में कि इस पर उसके चेलों में से बहुत से उल्टे फिर गए और उसके बाद उसके साथ ना चले। तब यीशु मसीह ने अपने अन्य चेलों से भी पूछा कि क्या तुम भी चले जाना चाहते हो?
प्रिय मित्रों, परमेश्वर का वचन इस बात को बताता है कि विश्वास करने की आवश्यकता है, क्योंकि विश्वास करने वाले को ही अनंत जीवन मिलेगा। आज प्रभु यीशु मसीह केवल हमारी जरूरतों को पूरा करने वाला ही नहीं है, बल्कि वो तो अनंत जीवन देने वाला है। अगर वो यहां पर चमत्कार दिखाकर इन लोगों को कहता है कि मुझ पर विश्वास करो तो समझ आता, लेकिन यहां पर यीशु मसीह उनसे आत्मिक जीवन के विषय में बात कर रहा है। वो उनको बताने की कोशिश कर रहा है कि मैं इस संसार में रोटी देने के लिए देने के लिए नहीं आया, बल्कि रोटी बनकर आया हूं और इस रोटी में से तुम्हें खाने की आवश्यकता है। और परमेश्वर के वचन में भी हम इस बात को पाते हैं कि यीशु मसीह ने कहा कि वो रोटी मेरा मांस है जिसमें से तुम्हें खाने की आवश्यकता है। आज हमें परमेश्वर पर, प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने की आवश्यकता है कि वो कौन है। ये लोग यीशु मसीह को पहचानने में फेल हो गए, इसलिए यीशु मसीह ने उनसे कहा कि मुझ पर विश्वास करो ताकि तुम अनंत जीवन को प्राप्त करो। जब यीशु मसीह ने इन चेलों से पूछा कि क्या तुम भी चले जाना चाहते हो, तो उनकी प्रतिक्रिया बहुत अच्छी थी, खासतौर से पतरस की। और जो मेरा तीसरा जो पॉइंट है वो यही है, follow him because he has the word of eternal life. उसका अनुसरण करो क्योंकि उसके पास अनंत जीवन के वचन है। और यदि आप छह अध्याय के अड़सठ अड़सठ पद में पढ़ेंगे तो वहां पर शमौन पतरस ने उत्तर दिया, हे प्रभु, हम किसके पास जाएं? अनंत जीवन की बातें तो तेरे ही पास है, और हमने विश्वास किया है और जान गए हैं कि परमेश्वर का पवित्र जन तू ही है। यहां पर वो इस बात को बताता है कि अनंत जीवन की सारी बातें तो तेरे ही पास है। जिसकी नींव विश्वास पर रखी गई है वो यीशु मसीह को मरते दम तक फॉलो करेगा। और पतरस ने भी और उसके अन्य चेलों ने भी यीशु मसीह पर विश्वास किया और मरते दम तक प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलते रहे। फिर उनके लिए चमत्कार और ये अन्य चीजें कोई मैटर नहीं करती। संसार की अन्य वस्तुओं पर और चमत्कारों पर जिसकी नींव रखी गई है वो कुछ समय के बाद वापस लौट जाएगा और अपनी पिछली जिंदगी में चला जाएगा। यीशु मसीह ने एक बार अपने चेलों से अपनी आइडेंटिटी के विषय में पूछा। उसने कहा कि लोग मुझे क्या कहते हैं? कुछ ने कहा कि तू यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है। कुछ ने कहा कि लोग तेरे विषय में कहते हैं कि तू यशायाह है। किसी ने कहा यिर्मयाह है। किसी ने कहा कि तू अन्य भविष्यवक्ता है।
यीशु मसीह ने कहा कि तुम मुझे क्या कहते हो? तो पतरस ने कहा कि तू जीवते परमेश्वर का पुत्र मसीह है। और वहां पर यीशु मसीह ने उससे कहा कि मांस और लहू ने नहीं बल्कि परमेश्वर ने तुझ पर यह बात प्रकट की है, और मैं तुझसे कहता हूं कि तू पतरस है, मैं तुझ पर अपनी कलीसिया स्थापित करूंगा। वहां पर जो यीशु मसीह के कहने का अर्थ था कि मैं तेरे विश्वास के ऊपर अपनी कलीसिया को स्थापित करूंगा। आज जो हमारा जो चर्च है उसकी नींव विश्वास पर रखी गई है, और हम जितने भी लोग हैं हम विश्वास के द्वारा प्रभु यीशु मसीह के पीछे चल रहे हैं और विश्वास पर ही हमारी कलीसिया की स्थापना हुई है। आज हमें यीशु मसीह के पीछे चलने के लिए प्रभु यीशु मसीह पर बने रहने की आवश्यकता है, क्योंकि हमारे लिए संसार की चीजें कोई मैटर नहीं करती। हमारे लिए परमेश्वर की आज्ञाएं हैं, परमेश्वर के वचन हमारे लिए मैटर करते हैं, इसलिए हमें उसमें बने रहने की आवश्यकता है और उसके पीछे चलने की जरूरत है। आज मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि अगर हमारे जीवन में आश्चर्यकर्म बंद हो गए तो क्या हम प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलना छोड़ देंगे? नहीं, क्योंकि हमारी जो नींव है वो आश्चर्यकर्मों के ऊपर नहीं रखी गई है, हमारी नींव विश्वास के ऊपर रखी गई है। और हम जितने भी प्रचार अपने चर्च में सुनते हैं, हम यही सुनते हैं कि यीशु मसीह संसार में अनंत जीवन देने के लिए आया। हमारी नींव जो है वो विश्वास पर रखी गई है। आज हमें अपने आप को जानने की आवश्यकता है कि हम स्पिरिचुअली कितना आगे प्रभु यीशु मसीह में बढ़ रहे हैं। Jesus did not come to be useful but to be precious. John Piper ने इस बात को कहा। उसने कहा Jesus did not come to be useful but to be precious. वो इसलिए संसार में नहीं आया कि वो हमारे लिए यूजफुल हो, बल्कि वो हमारे लिए प्रेशियस है। और प्रेशियस इसलिए कि उसने अपनी जान क्रूस पर हमारे लिए दी। ये यीशु मसीह को ढूंढ रहे थे अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए, क्योंकि वो यीशु मसीह को यूजफुल की तरह देख रहे हैं कि वो हमारी जरूरतों को पूरा करेगा। लेकिन पीटर, पतरस इस बात को डिक्लेयर करता है कि तू प्रेशियस है, क्योंकि तू जीवित परमेश्वर का पुत्र मसीह है। प्रिय मित्रों, यीशु मसीह इस संसार में रोटी देने के, देने के लिए नहीं आया, बल्कि रोटी बनकर आया ताकि हम अनंत जीवन को प्राप्त करें। मेरी इस स्टेटमेंट के लिए मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूं कि जिस कार्य के लिए परमेश्वर इस संसार में आया है प्रभु यीशु मसीह, उस पर हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। यदि हम इक्यावन पद में पढ़ें तो यीशु मसीह ने कहा, जीवन की रोटी जो स्वर्ग से उतरी है मैं हूं। यदि कोई इस रोटी में से खाए तो सर्वदा जीवित रहेगा, और जो रोटी मैं जगत के जीवन के लिए देता हूं वो मेरा मांस है। जब हम प्रभु भोज में शामिल होते हैं तो वहां पर प्रभु यीशु मसीह ने इस बात को कहा कि जो ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है, तुम्हारे लिए तोड़ी जाती है। उसने हमारे लिए एक बहुत बड़ा कार्य किया है। उसने अपनी देह हमारे लिए दी है, उसने अपनी जान हमारे लिए दी है। इसलिए वो हमारे लिए यूजफुल नहीं है, बल्कि वो हमारे लिए प्रेशियस है। आज परमेश्वर के वचन से मैं आप लोगों से यही बताना चाहता था कि know him, trust him and follow him. क्यों? क्योंकि वो हमारे लिए यूजफुल है नहीं, वो हमारे लिए प्रेशियस है। जो शारीरिक रोटी है ना, उसके लिए हम अपना जि-, जितनी भी शारीरिक रोटी हम अपने जीवन के लिए प्राप्त करते हैं वो मेहनत के द्वारा करते हैं। हम जॉब करते हैं, हम बिजनेस करते हैं, हम अन्य प्रकार की कामों को करते हैं ताकि हम शारीरिक जीवन के लिए रोटी को प्राप्त करें। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस आत्मिक रोटी के लिए हमने कुछ भी नहीं करा, हमने कुछ भी नहीं करा। इस आत्मिक रोटी के लिए जो सब कुछ करा है वो परमेश्वर के एक लौते पुत्र ने किया है। उसने अपनी जान हमारे लिए दे दी और ये रोटी हमें फ्री में मिल गई। हमने इसके लिए कोई एफर्ट नहीं किया, ये रोटी हमें फ्री में मिली है। हमें इस रोटी की अहमियत को अपने जीवन में समझने की आवश्यकता है। उसने अपने चेलों से कहा, ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है। इसलिए प्रियो, हमें अपने जीवन में तीन चीजों को जानने की जरूरत है जो यीशु मसीह इस पूरे खंड में बताना चाहते हैं। Know him, trust him and follow him. क्यों? क्योंकि वो रोटी देने के लिए नहीं आया, बल्कि रोटी बनकर आया। वो हमारी जरूरतों को जानता है, वो हमारी आवश्यकताओं को जानता है, वो हमारी आवश्यकताओं को पूरा भी करता है। लेकिन उसकी जो आने की इंटेंशन थी वो इसलिए थी क्योंकि मनुष्य उद्धार को प्राप्त करे, क्योंकि इंसान को सबसे ज्यादा जरूरत अनंत जीवन की ही थी। मनुष्य रोटी खाकर तो मर जाएगा। उसने कहा कि मूसा ने जो तुम्हें मन्ना दिया, तुम्हारे बाप दादाओं ने खाया और मर गए, लेकिन मैं जो तुम्हें रोटी दूंगा तुम कभी भी ना मरोगे। प्रिय मित्रों, इसलिए हमें इस रोटी की अहमियत को समझने की आवश्यकता है, क्योंकि इसके लिए हमने एफर्ट नहीं किया, बल्कि उसने अपने पुत्र को हमारे लिए दे दिया ताकि वो हमारी जगह अपनी देह को दे, अपनी देह को तोड़े, ताकि हम उस अनंत जीवन को प्राप्त करें और फिर कभी ना मरे। तो परमेश्वर, अ, यही हमसे चाहता है कि know him, trust him and follow him. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सभी को बहुतायत के साथ आशीष दे। Thank you.